तो दोस्तों आई एक बहुत ही बाड़ी खुसकवरी जो कि टीम इंडिया के लिए जो कि आपको पता होगा कि युवराज सिंग ने इकलोते ऐसे प्लेयर है जिन्होंने 2007 के वर्ल्ड कप में ब्रॉड के 6 गेंदों पे 6 छक्के मार के दिखाये थे एक ICC इवेंट में और यहा यह काम बूमरान ने करके दिखा दिया अपने पहले ही कटान के रूप में मैचश खेलते हुए बूमरान जो की आप ऐस गेंदोओज आ को यह जाने जाते हैं पर उन्होंने बैटिंग में अपना नाम करके दिखा दिया और लिएक्ट आनवाइज के पहले कभी कटान रह च लिए 9 रन और फिर अगली बॉल उन्होंने ब्रॉड ने डाली तो वो बॉल डल गई 9 बॉल बॉम्रा ने उसे स्टैंड्स के बाहर भेज दिया और 6 रनों के लिए बेज गया यानि कि दो बॉल में बन गए 15 रन जो कि आज तक कभी नहीं बने ओंगे टेस्ट किर्केट में और फिर कीसरी बॉल पर नहीं रुके उन्होंने चौका मार के उस बॉल को भी बाउन्डरी के बाहर भेज दिया चौति बॉल पर बॉल का कुछ ऐसा ही हाल किया और वह बॉल भी बाउंडरी के पार गई तो बॉम्रा रुकने थोड़ी ने वाल फीक और और बंडरी लगा दी और शती बॉल पर बंडरी के अलावा उन्होंने च्छा का लगा दिया और जीन, नौबल के कारें बॉल नहीं गिनी थी तो वो और की साथी बॉल थी और उस पर केवल एक रन आया अगर एक रन की जगा बाउंडरी आती या कुछ और आता तो यह रिकॉर्ड हो जाता एक और में सबसे ज़्यादा रन बनने का किसी भी फॉर्मैट में पर ऐसा हो नहीं पाया लाश बॉल पर बॉम्रा ने केवल एक रन लिया तो आपको क्या लगता है कि यह रिकॉर्ड एक बॉलर द्वारा बन सकता था और ऐसा बना के दिखा जिए जस्परीद बॉम्रा ने जो की वो कप्तान बने है तो इस खुसी में उन्होंने टीम को एक गिफ दिया और आप भ क्यानल को सब्सक्राइब करते हैं और साथी साथ इस वीडियो को लाइक करते हैं तो तब तक के लिए धन्यवाद टेक केर की प्लेइंग प्लेहार्ट